राजधानी दिल्ली की सड़कों पर बेलगाम दौड़ती है स्कूल कैब और हादसों को दे रही है दावत। ताज़ा मामला बाहरी दिल्ली के Mangolpuri इलाके का है, जहां आज सुबह छोटे बच्चों को ले जाते हुए एक तेज रफ्तार इको वेन पलट गई, जिसमें करीब आधा दर्जन से ज़्यादा बच्चे घायल हो गए, जिसमें एक बच्चे की हालत गंभीर बताई जा रही है। वैन में करीब 20 बच्चे सवार थे। पुलिस ने वेन जब्त कर जांच में जुटी है। सड़क पर पलटी हुई इस इको वेन को देखिए। आज सुबह मंगलवार को इसमें करीब 20 स्कूली बच्चे रोहिणी सेक्टर 3 स्थित केंद्रीय विद्यालय जा रहे थे। अगर चश्मदीदों की माने तो जैसे ही ये स्कूल वैन यहाँ Mangolpuri इलाके के फर्नीचर मार्केट के पास जैसे ही वैन पहुंची तो यहाँ खड़े कुछ पुलिसकर्मियों ने उन्हें रोकने का इशारा किया, जिसके बाद ड्राइवर ने गाड़ी और तेज रफ्तार में भगाने की कोशिश की, जिसके चलते गाड़ी अनियंत्रित हो गई और सड़क पर पलट गई। इस हादसे में इसी वैन में सवार करीब आधा दर्जन से ज़्यादा बच्चे घायल हो गए, जिसमें एक बच्चे की हालत गंभीर बताई जा रही है। बच्चों को पास के ही अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। सूचना मिलने के बाद पुलिस और बच्चों के अभिभावक मौके पर पहुंचे।
को।
भाई साहब बताने वाले बताते हैं कि गाड़ी लेके ड्राइवर आ रहा था और गाड़ी लेके आ रहा था तो कोई बता रहे हैं पुलिस वाले ने हाथ दिया था तो बस वो मिशन मिशन देखूँ मैं और गाड़ी न्यूज़ पलट गई, हैंडल मुड़ गया उसका और वो गाड़ी ड्राइवर डिवाइडर पे जा टकराई और वो पलट गई।
जी।
भाई साहब अठारह से बीस बच्चे होंगे।
गौरतलब है कि पूरी दिल्ली में इसी तरह के हजारों स्कूल कैब ट्रैफिक के तमाम नियम और कायदों को ताक पर रखकर राजधानी की सड़कों पर बेलगाम सरपट दौड़ रही है, जिसमें इस तरह के प्राइवेट नंबर की कारें भी शामिल है। और इसी स्कूल कैब में छोटे-छोटे मासूम बच्चों को भेड़ बकरियों की तरह ठोस-ठोस कर बिठाया जाता है, जिसके बारे में स्कूल प्रशासन से शिकायत करने पर वह अपना पल्ला झाड़ लेते हैं। साथ ही आरोप यह भी है कि पुलिस की मिलीभगत से ये स्कूल कैब सभी नियमों की धज्जियां उड़ाती है, जबकि इनको लेकर कई बार न्यूज़ चैनल्स और अखबारों में भी खबरें दिखाई जा चुकी है। और समय-समय पर सरकार की तरफ से इनको लेकर कई एडवाइजरी भी जारी की जाती है। बावजूद इसके ट्रैफिक पुलिस को मंथली देकर इनके सारे नियम कायदे पूरे न होने के बावजूद भी पूरे हो जाते हैं। यही वजह है कि सड़कों पर स्कूली बच्चों को लाने ले जाने वाले कैब आए दिन हादसों का शिकार हो जाती है और बच्चों की जान पर बन आती है।
पता नहीं मेरे को तो मैं तो घर पे था, मुझे तो अभी फोन आया था किसी का कि आपके बच्चे की वैन पलट गई है। अभी घर से आई थी वैन पंद्रह बीस मिनट पहले और मुझे अभी फोन आया था, जब मैं आया हूँ तो मेरे बेटे को मार दिया।
आपका बेटा ठीक है?
बेटा मेरा ठीक है, मैं तीन बच्चों को चोट आई है।
बहरहाल मौके पर पहुंची कैट्स एम्बुलेंस ने घायल बच्चों को अस्पताल में एडमिट करवा दिया है, जहां उनका उपचार चल रहा है और पुलिस ने भी वैन को कब्जे में लेकर कार्यवाही शुरू कर दी है। लेकिन जिस तरह ये कैब सारे नियमों की धत्ता बताकर छोटे-छोटे बच्चों को जान के साथ खिलवाड़ कर रही है, वो भी एक बड़ा गंभीर विषय है, जिसके लिए प्रशासन को कोई ठोस कदम उठाने की ज़रूरत है। Universal News के लिए Delhi से प्रभाकर राणा की रिपोर्ट।